मेरे हिसाब से YouTube ने धिमाग तो बहुत लगा है, इस चीज़ को smartly launch भी किया है, मगर जो नए creators है, जो solo creators है, मुझे नहीं लगता कि इन से उन्हें बहुत जादा कुछ फाइदा होगा अगर आप भी सोच रहे हैं कि इस वीडियो में मैं आपको यहीं बताने वाला हूँ कि YouTube की नई monetization policy क्या है, तो आप गलत हैं इस वीडियो में मैं बहुत डीटेल में आपके साथ screen share करते हुए discuss करने वाला हूँ कि यह जो monetization policies में चुच चीन जाए हैं, उससे जो नए creators हैं, क्या उनको कोई फाइदा होगा की नहीं लेट ना गरते हैं वीडियो को शुरू करते हैं, मेरा नाम है Kosti, Welcome to my channel Tech with Kosti पे हो, short format पे हो, podcast हो, कुछ भी हो, तो उसके लिए आपको 1000 subscriber, 4000 घंटे या फिर shots के थूरू से जो 10 million आपको last 90 days करने में उसमें कोई changes नहीं है यहीं पर YouTube ने थोड़ा सा game खेल दिया है, आपको 500 subscriber का scene है, उसमें आपको क्या मिलता है आपको बताता हूँ आपने सोची अपने channel पे 500 subscriber complete कर लिए और अगर आपका channel long channel है, तो आपको 4000 के जगा 3000 घंटे आपको watch hours करने हैं और अगर आप shots के थूरू से करते हैं, तो आप अपने channel पे 10 million के जगा 3 million views करेंगे, तब भी चलेगा इसमें आपके channel को क्या मिलता है, आप screen पे एक बाद देखिए, membership, super chat और shopping, ये तीन आप चीज़ देख पा रहे हैं screen पे, ये तीन चीज़े ही आपको मिलेंगे आप अगर चाहते हैं कि आपका पूरा channel monetize हो जाए, उसमें videos जो है वो भी monetize हो जाए, चाहे long हो या short हो, तो आपको आज भी पुराने policies को maintain करके ही रखना है 4000 watch hours, 1K subscriber या फिर 10 million views, shots में इस चीज़ को अगर आप नहीं करेंगे तो आपका content monetize नहीं होगा, आप सिर्फ 500 subscriber के थूरू से अपना audience monetize करा सकते हैं, आपकी जब वो वीडियोज देखेंगे, अगर वो चाहें, तो shopping कर सकते हैं, आपको super thanks दे सकते हैं, आपके channel पे membership ले सकते हैं, मेरे हिसाब से YouTube ने धिमाग तो बहुत लगा है, इस चीज़ को smartly launch भी किया है, मगर जो नए creators है, जो solo creator है, मुझे नहीं लगता कि इन से उन्हें बहुत जादा कुछ फायदा होगा, तो जैसे कि आपने screen पे देखा, आप समझ पा रहे हैं कि आप अपने audience को monetize कर सकते content को नहीं, ना ही आपके shots वीडियो में, ना ही आपके long वीडियो में, इस पे ads नहीं आएंगे, आपकी जो audience जो आपका content देखती है, आप उनके थूरू से पैसे कमा सकते हैं, चाहे वो membership के थूरू से हो, super thanks के थूरू से हो, या फिर shopping के थूरू से हो, तो मुझे नहीं लग आपका क्या feedback है, इसके बारे में मेरे साथ जरूर comment section पर share कीजिएगा, कि as a new creator, जिनके 500 subscriber है, 1000 subscriber है, 5000 subscriber है, क्या उनके channel पे सच मुझ कोई income होती है, membership के थूरू से, super thanks के थूरू से, या फिर shopping के थूरू से, तो आज के लिए इस वीडियो को यहीं end करते हैं, मैं उमीद करता ह comment down below, मैं उसका जवाब आपको जरूर दूँगा, आप चाहें तो मेरे साथ instagram में भी जोड़ सकते हैं, at the rate I am Kosti screen पे आपको idea दिख रही होगी, और हाँ जाने से पहले, अगर आप यह जानना चाहते हैं, कि AI related video बनाने से, क्या आपके channel को कोई फायदा है की नहीं, तो i button प क्योंचे होगी